Friends watch full video carefully and अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए नीचे दिए गए रेड सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके और उसके साथ वाले बेल आइकन को भी क्लिक जरूर करिए, इससे आपको हर नई वीडियो की नोटिफिकेशंस रेगुलरली मिलती रहेगी।
सवाल है आर एफ एक अनुपात तिरसठ हजार तीन सौ साठ पर एक सरल मापनी की रचना कीजिए जिस पर मील तथा फरलांग पढ़ा जा सके। तो देखिए ये इंच का सवाल है और इंच के सवाल के लिए हम सबसे पहले मापनी बना लेते हैं। मापनी किस प्रकार से बनाएंगे? सबसे पहले आपको बारह तीन दो सौ बीस आठ इस प्रकार से लिख लेना है। जैसे मैं लिख रहा हूं, देखिए बारह तीन दो सौ बीस आठ और यहाँ पर इंच फीट गज फरलांग लिख लेना है। तो हम लिख देते हैं इंच फीट गज और फरलांग। इसी प्रकार इधर भी फीट गज फरलांग और यहाँ पर मील लिख लेना है। यहाँ पर एक एक हो जाएगा। यहाँ पर देखिए एक मील में होते हैं तिरसठ हजार तीन सौ साठ इंच। इसी प्रकार एक फरलांग में होते हैं सात हजार नौ सौ बीस इंच और यहाँ पर एक गज में छत्तीस इंच होते हैं और एक फीट में बारह इंच होते हैं। तो यहाँ पर हमने इन सभी के इंच यहाँ पर लिख लिए हैं और ये देखिए बारह इंच में एक फीट, तीन फीट का एक गज, दो सौ बीस गज का एक फरलांग और आठ फरलांग का एक मील होता है। तो किसी भी इंच के सवाल में हमें इस प्रकार के मापक की जरूरत पड़ेगी जो इंच का मापक है। तो चलिए सवाल को करना शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए लिखा है आर एफ एक अनुपात तिरसठ हजार तीन सौ साठ पर एक सरल मापनी की रचना कीजिए जिस पर मील तथा फरलांग पढ़ा जा सके। जब भी इंच का सवाल होगा तो हमें लगभग छह इंच की दूरी पर सवाल करना होता है। तो यहाँ पर लिखेंगे एक इंच की दूरी बराबर कितनी हो रही है? तिरसठ हजार तीन सौ साठ इंच। तो तिरसठ हजार तीन सौ साठ इंच लिख लेंगे। अब हमने कहा है कि इंच के सवाल को लगभग छह इंच की दूरी पर करते हैं। छह इंच की दूरी कागज पर प्रदर्शित होगी बराबर तिरसठ हजार तीन सौ साठ गुणे यहाँ से छह आ जाएगा यहाँ पर। अब हमें भाग किससे देना है, तो ये देखिए यहाँ पर पढ़ने के लिए मील और फरलांग दिया गया है जिस पर पढ़ा जा सके। यहाँ पर मील और फरलांग में सबसे बड़ा कौन होता है, तो यहाँ पर देखिए फरलांग ऊपर लिखा है और मील नीचे लिखा है, तो मील इसमें बड़ा है और एक मील में इंच होते हैं तिरसठ हजार तीन सौ साठ, तो हमें इसको तिरसठ हजार तीन सौ साठ से भाग दे देना है। तो जब इसको काटेंगे तो ये एक बार में चला जाएगा और यहाँ पर उत्तर छह मील आ जाएगा। अब मील क्यों आएगा? क्योंकि मील बड़ा होता है और मील से हमने भाग दिया था, जिससे हमें भाग देना होता है वही मापक हमें यहाँ पर लिख लेना होता है। तो हमने मील से भाग दिया था तो हमें यहाँ पर उत्तर भी मील में आ जाएगा। अब हमें क्या काम करना है कि हमें छह इंच की दूरी स्केल से खींचनी है और इस पर छह मील का भाग दिखाना है और एक तरफ हमें फरलांग भी दिखा देना है। आइए देखते हैं कि इसको बनाते कैसे हैं। इस प्रकार से यहाँ पर देखिए हमने ये स्केल ले ली है और एक छोटी स्केल छह इंच के बराबर होती है। यहाँ पर देखिए एक इंच, दो इंच, तीन, चार, पाँच और ये छह, तो छह इंच के बराबर है। तो हमें यहाँ पर क्या करना है कि सबसे पहले एक सीधी रेखा इस प्रकार से छह इंच की खींच लेनी है। अब ये छह इंच की क्यों खींची गई है? क्योंकि यहाँ पर छह इंच की दूरी लिखी गई है, तो हमने छह इंच की दूरी ये खींच ली। अब यहाँ पर इधर क्या करेंगे, हमें लंब लेना है, वो कितना लेना है, हमें केवल डेढ़ सेंटीमीटर का लंब ले लेना है। अब कई बच्चों ने ये पूछा है कि हम डेढ़ सेंटीमीटर का ही लंब क्यों लेते हैं, क्योंकि अगर हम डेढ़ सेंटीमीटर से छोटा लेंगे तो ये भाग बहुत पतला बन जाएगा। ज़्यादा बड़ा भी नहीं बनाना है, ज़्यादा छोटा भी नहीं बनाना है, और एक मीडियम साइज जो होता है इसका डेढ़ सेंटीमीटर का होता है। तो इस प्रकार से हमने ये छह इंच की दूरी को ले लिया है। अब इसको कितने भाग करने हैं, छह मील के भाग करने हैं, यानी कि छह बराबर भागों में बांटना है। तो हम ऐसा करेंगे, हम इसके बराबर छह भाग कर लेते हैं, क्योंकि ये छह इंच के बराबर है, इंच एक मील के भाग को दिखाएगा। तो हमने यहाँ पर क्या किया, ये इंच के भागों पर हमने इस प्रकार से निशान लगा लिया है। अब ये छह भाग बन गए हैं। अब इनको ऊपरी लाइन से इस प्रकार से मिला देना है। अब यहाँ पर इनको लिख लेते हैं, ये तो हो जाएगा जीरो, यहाँ पर हो गया एक मील, दो मील, तीन, चार और पाँच, ये हो गए पाँच मील के भाग। अब यहाँ पर देखिए मील कहा गया है पढ़ने के लिए, तो मील हमने यहाँ पर पाँच मील के भाग बना लिए। अब कहा जा रहा है कि फरलांग भी पढ़ा जा सके, तो एक मील जो इधर की ओर बचा हुआ है इसे हमें फरलांग के भागों में बांटना है। अब एक मील में ये एक एक मील के भाग बने हुए हैं, तो ये भाग भी एक मील का है। अब इसको हमें फरलांग के भागों में बांटना है, तो एक मील में कितने फरलांग होते हैं, यहाँ पर देखिए एक मील में फरलांग होते हैं आठ फरलांग। तो हमें क्या करना है कि इस एक मील वाले भाग को फरलांग बनाने के लिए आठ बराबर भागों में बांट लेना है। या तो आप आठ बराबर भागों में बांट लीजिए और या तो दो दो के भी भाग हम करेंगे तो चार भाग इसके बन जाएंगे। यहाँ पर चूंकि पढ़ने का कोई भी आंकड़ा नहीं दिया गया है, केवल हमें फरलांग ही बताना है, तो हमें फरलांग आठ भागों में इधर कर लेना है। तो चलिए इसको बीच से हम इस प्रकार से आधा कर देते हैं और यहाँ पर भी इस आधे भाग को भी इधर आधा कर देते हैं और इस भाग को भी आधा कर देते हैं। क्योंकि यहाँ पर फरलांग आठ होते हैं तो हमने यहाँ पर क्या किया, दो दो के भाग बना लिए। यहाँ पर हम लिखेंगे दो, ये हो गया चार, ये हो गया छः और ये हो गया आठ। तो ये आठ फरलांग होते हैं एक मील में, तो हमने इसको आठ भागों में बांट लिया। अब ये हो गया फरलांग, तो यहाँ पर हमें फरलांग लिख लेना है। जैसे यहाँ पर अगर फरलांग पढ़ने के लिए सात दिया होता कि आपको सात फरलांग यहाँ पर पढ़ा जा सके, हमें तब क्या करना होगा कि हमने अगर दो दो के भाग बनाए तो इसमें सात तो आया नहीं, तो उस कंडीशन में हम क्या करेंगे, एक एक भाग बनाएंगे। जब एक एक के भाग हम आठ भागों में बांटेंगे तो उसमें सात आ जाएगा। और अगर यहाँ पर पढ़ने के लिए चार फरलांग या दो फरलांग दिया होगा तो हम उसके दो दो भी भाग बना लेंगे तो इसमें भी दो और चार आ जाता है। तो इस प्रकार से हमें स्केल बनानी होती है। यहाँ पर अब इतना हो जाने के बाद इसको बस बीच से हाफ कर देना है।
इस प्रकार से। और यहाँ पर नीचे ऊपर इनको काला कर लेना है। ये जैसे मैं कर रहा हूँ इस प्रकार से बिल्कुल नहीं करना है। ये भाग पूरी तरह से काले होने चाहिए। ये मैं केवल आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ कि ये इस प्रकार से खाने भरे होने चाहिए। अब इनको पूरी तरह से काला कर लेना है, पूरी तरह से ये सभी भाग काले कर लेने हैं। इतना होने के बाद ये स्केल बनकर पूरी तरह से कंप्लीट है। और यहाँ पर सिर्फ आपको एक काम और करना है, आरएफ लिखना है। आरएफ एक अनुपात तिरसठ हजार तीन सौ साठ इस प्रकार से लिख देने से ये स्केल पूरी तरह से कंप्लीट हो जाता है।